Hello everyone, commerce subject में आपका हम कर रहे हैं chapter number four recent trends in service sector, जहाँ पे आज है हमारा Lecture No. 4। तीन लेक्चर्स जो ऑलरेडी हो चुके हैं, अगर आपने वो लेक्चर्स नहीं देखे हो तो आपका आपको लिंक मिल जाएगा उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ जाके आप उसे रेफ़र कर सकते हैं। एंड अब लास्ट लेक्चर में हमने ईआरपी के बारे में कुछ पढ़ा था, ईआरपी का मीनिंग क्या होता है, ठीक है, वो सब चीज़ें हमने देख ली थी, पर्पस देख लिया था कि किस पर्पस से ईआरपी को बनाया गया है, क्यों बनाया गया है, ठीक है, वो चीज़ें हमने वहाँ पे देख ली थी। अब आज हम कुछ देखने वाले हैं, वो है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ईआरपी। अब कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ईआरपी क्या है, एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग जो हम पढ़ रहे हैं उसके क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट हमें दिया गया है an integrated system that operates in a real time without relying on periodic updates. क्या है ये ईआरपी? क्या है? एक इंटीग्रेटेड सिस्टम है जहाँ पे सारा डेटा एक साथ ही लाया जाता है और वहीं से सारे लोग, सारे डिपार्टमेंट वाले एम्प्लॉयज़ है या मैनेजर है, सारे लोग वहीं से डेटा रेफर कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए इसे इंटीग्रेटेड सिस्टम बताया गया है। दूसरी बात बताई गई है integrated system that operates in real time. अब रियल टाइम का मतलब क्या हो जाता है, जैसे फाइनेंस डिपार्टमेंट है मान लो, उसने डेटा अपडेट किया आज के दिन का, ठीक है, परचेज डिपार्टमेंट ने अपडेट किया, सेल्स डिपार्टमेंट ने अपडेट किया, तो अब हाल ही में जो अपडेट अपडेटेड डेटा है उसे हम ऊपर ईआरपी में जाके वो डेटा देख सकते हैं, रिपोर्ट्स को रेफ़र कर सकते हैं। मतलब हमें अभी के अभी क्या सिचुएशन है वो पता चल जाती है। जो नॉर्मली हम अगर ईआरपी नहीं है और मंथली या क्वार्टरली या जो भी पीरियड डिसाइडेड है उस बेस पे जो रिपोर्ट बनते हैं उसे रेफ़र करने की हमें ज़रूरत नहीं है। क्या हो जाता है, हमें रियल टाइम मतलब अभी के अभी हम सारे ही इंफॉर्मेशन को देख सकते हैं, रेफ़र कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए क्या बताया उन लोगों ने, an integrated system that operates in real time without relying on periodic updates. Periodic updates पे वेट करने की ज़रूरत नहीं है कि चलो मान लो वन वीक हो गया है, परचेज डिपार्टमेंट ने अभी तक बिल्स डालेंगे और बाद में हम रिपोर्ट देखेंगे, ऐसे वेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो सिस्टम में से आपको हमें अपडेटेड इंफॉर्मेशन मिल जाती है। Now next is a common database which supports all application. अब ईआरपी क्या है, एक कॉमन डेटाबेस है, मतलब एक ही डेटाबेस है ऑर्गेनाइजेशन के सारे ही लोगों के लिए, टॉप लेवल हो, मिडल लेवल हो, लोअर लेवल हो या फिर अलग अलग डिवीजन हो, फाइनेंस है, परचेस है, मार्केटिंग है, सेल्स है, ठीक है, सारे ही डिवीजन के लिए या सारे ही एम्प्लॉयज़ के लिए एक ही कॉमन डेटाबेस है जहाँ से सारे लोग रेफ़र करने वाले हैं इंफॉर्मेशन को। उसका फ़ायदा क्या होता है कि सारे ही लोग सेम इंफॉर्मेशन देखेंगे एंड उसके बेस पे वो डिसीजंस लेंगे, मतलब किसी का भी डिसीजन गलत नहीं हो जाएगा। मान लो एक डिपार्टमेंट को अलग इन्फॉर्मेशन मिली है, टेन थाउजेंड यूनिट सेल हुए हैं और किसी और को गलत मिल गई कि ट्वेल्व थाउजेंड यूनिट सेल हुए हैं, वैसा कोई प्रॉब्लम यहाँ पे आता नहीं है क्योंकि डेटाबेस कॉमन रहता है यहाँ पे। Now next is installation of the system without elaborate application, data integration by information technology department. अब ये जो ERP software एक बार बन जाएगा, डेवलप हो जाता है, उसके बाद क्या होता है, उसे इंस्टॉलेशन का, सबसे पहला इंस्टॉलेशन का काम करना पड़ता है हमारी ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है। तो अब ये काम IT department के लिए इजी रहता है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, ठीक है। डेटा इंटीग्रेशन करना भी बहुत इजी है and elaborate, without elaborate application मतलब कॉम्प्लिकेटेड एप्लीकेशन नहीं करना पड़ता है। ये इंस्टॉल करना बहुत इजी रहता है बिजनेस में, ऑर्गेनाइजेशन में। तो ये हमने देख लिए तीन फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स ERP के बारे में जो उन लोगों ने हमें बताए हैं। नाउ नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं फंक्शनल एरिया की तरफ। Now what is functional area और स्कोप। अब कहाँ कहाँ पे ERP, ERP useful हो जाता है वो हमें देखना है। तो the functional areas that are included in ERP system which are called and grouped together as ERP modules are as follows. मतलब ERP software जो डेवलप होने वाला है, जो ऑर्गेनाइजेशन के सारे ही इंफॉर्मेशन एंड रिसोर्सेज को एक साथ लाने वाला है, तो उसमें कौन-कौन से फंक्शनल एरियाज कवर किए जाएंगे। तो उसमें सबसे फर्स्ट आपका आने वाला है फाइनेंशियल अकाउंटिंग। अब फाइनेंशियल अकाउंटिंग ये रिलेटेड टू रहेगा हमारे फाइनेंस, जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन में पैसे आए हैं, ठीक है, हमने लोन लिया है या कैपिटल आया है, या फिर सामने जो हमारी लायबिलिटीज़ है, या फिर हमारा जो रेवेन्यू हो रहा है, जो हमारा सामने एक्सपेंस है, या फिर कितने पैसे मिलने वाले हैं, रिसीवेबल्स जिसे हम बोलते हैं वो कितने बाकी है, पेएबल्स कितने हैं, सारी ही, अ, फाइनेंस रिलेटेड इंफॉर्मेशन को हम यहाँ पे देख सकते हैं, वो डेटा को स्टोर कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे क-, क्या बताया है, financial accounting which includes general ledger, cash management, receivables and payables, fixed assets and so on. सारी ही इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू फाइनेंस आपको यहाँ पे मिल जाती है। Now next is management accounting.
अब ये मैनेजमेंट अकाउंटिंग में क्या होगा, <clears throat> कुछ चीज़ें जो हमें मैनेज करनी पड़ती है हमारे बिजनेस में, कि मान लो हम कोई प्रोसेस कर रहे हैं प्रोडक्ट बनाने रिलेटेड या सर्विस देने रिलेटेड, तो उसे हमें मैनेज कैसे करना है, तो उसके लिए हमें इंफॉर्मेशन चाहिए होती है जिसे हम एनालाइज करते हैं एंड उसके बाद हम डिसीजन लेते हैं। तो मैनेजमेंट अकाउंटिंग भी यहाँ पॉसिबल होता है। तो management accounting which includes budgeting. Budgeting करना मतलब फ्यूचर के बारे में हम कुछ प्लान करेंगे। मान लो हमने कैश बजटिंग किया है तो हम उसमें देखेंगे कि हमने क्या सेल्स करने का सोचा है। मान लो हम नेक्स्ट मंथ के बारे में बजटिंग कर रहे हैं तो नेक्स्ट मंथ में हमने कितना सोचा है कि बारह हज़ार यूनिट हम सेल करेंगे, इस प्राइस पे सेल करेंगे। सामने हम परचेस कितना करेंगे, एक्सपेंसेस कितने होंगे, ठीक है, एंड उसके बाद हमारे पास बैलेंस कितना बचेगा, तो उसे हम बजटिंग बोलते हैं कि फ्यूचर के बारे में हम कुछ प्लानिंग करेंगे। उसके बाद आता है कॉस्टिंग, कॉस्ट मैनेजमेंट। कॉस्टिंग का मतलब हो जाएगा कॉस्ट हम देखेंगे हमारे प्रोडक्ट या सर्विसेज की हमें कॉस्ट कितनी लग रही है जो हम कस्टमर को प्रोवाइड कर रहे हैं। बाकी सारी कॉस्ट भी हम देखेंगे, प्लस कॉस्ट मैनेजमेंट करेंगे, उसी कॉस्ट को हम मैनेज करने की ट्राई करेंगे, जहाँ पे हम हो सकता है उसे कट करेंगे, ठीक है, ताकि हमारे बिजनेस का प्रॉफिट बढ़ सके। एंड एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग। अब ये एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग क्या होता है कि मान लो आ, कोई प्रोडक्ट बन रहा है, उस प्रोडक्ट को बनने में चार प्रोसेसेस हो रहे हैं, ठीक है, ए बी सी डी। जैसे कि रॉ रॉ मटेरियल है उसको आपने तीन लेवल पे प्रोसेस किया, उसके बाद आपने उसको पैकिंग किया, तो चार इसमें प्रोसेस आया, एक्टिविटीज़ आई। तो अब वो पर्टिकुलर एक्टिविटी का हम देखेंगे कि इसके ऊपर हमारी कॉस्ट कितनी लग रही है एंड हम उसे मैनेज करने की ट्राई करेंगे, वो हो जाता है एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग। तो ये पार्ट कवर होता है इन मैनेजमेंट अकाउंटिंग। अब थर्ड आता है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। अब ये ह्यूमन रिसोर्स रहेगा आपका टोटली एम्प्लॉयज़ के रिलेटेड। ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, top level, middle level, lower level पे, ठीक है। तो वो सारे ही एम्प्लॉयज़ जो रहते हैं उन्हें रिक्रूट किया जाता है, अपॉइंट किया जाता है, उसके बाद उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है, उनका रेम्यूनरेशन डिसाइड होता है। रेम्यूनरेशन में काफ़ी सारी चीज़ें, सैलरी मिलती है, बोनस मिलता है, कमीशन मिलता है। तो ये सारी ही चीज़ें इंफॉर्मेशन हमें E R P E R P में हम स्टोर कर सकते हैं एंड वहाँ से एनालाइज कर सकते हैं। तो ई आर पी से हम ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट भी कर सकते हैं। तो human resource management which includes recruitment and selection, training, placement, performance appraisal, promotion, transfer, compensation, retirement, termination etcetera, ठीक है। ये सारी ही चीज़ें कवर होती है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में, जिसे हम ईआरपी यूज़ करके कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है मैन्युफैक्चरिंग।
अब मैन्युफैक्चरिंग होता है गुड्स को बनाना, ठीक है, रॉ मटेरियल लेना, उसके ऊपर प्रोसेस करना एंड उसको प्रोड्यूस करना, बनाना, मैन्युफैक्चरिंग। तो अब ये जो मैन्युफैक्चरिंग का काम है उसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें आती है जो आप ई आर पी यूज़ करके कर सकते हैं, जैसे कि राउटिंग, इसका मतलब है प्लानिंग, कुछ हम बेसिक प्लानिंग जो करते हैं मैन्युफैक्चरिंग के लिए वो। उसके बाद है शेड्यूलिंग, कितना प्रोडक्शन हमें कब करना है, ठीक है, फ्यूचर में कितना करेंगे, अभी कितना करेंगे प्रेजेंट में, शेड्यूलिंग। डिस्पैचिंग, गुड्स को डिस्पैच करना वेयरहाउस में या कस्टमर की प्लेस पे। फॉलो अप, उसका फॉलो अप लेना। क्वालिटी कंट्रोल, क्वालिटी कंट्रोल हम देखेंगे कि हम प्रोडक्ट हमारा पर्टिकुलर स्टैंडर्ड को अचीव कर रहा है या नहीं कर रहा है, कि हम लो क्वालिटी का गुड्स तो नहीं बना रहे हैं ना, तो क्वालिटी कंट्रोल देखना। इन्वेंट्री मैनेजमेंट, बिजनेस में जो हमारा इन्वेंट्री मैंने इन्वेंट्री का लेवल जो हम रखते हैं, फिनिश गुड्स का होता है, रॉ मटेरियल का होता है, स्पेयर पार्ट्स का होता है, अलग अलग चीज़ों का इन्वेंट्री बिजनेस में हम रखते हैं, तो उसको मैनेज करना, ठीक है, कितना इन्वेंट्री होना चाहिए, कितना ऑर्डर करना है, फ्यूचर में हम कितना मेंटेन रखेंगे, वो सारी चीज़ें आएंगी इन्वेंट्री मैनेजमेंट में। उसके बाद है S R M. S R M हो जाता है सप्लायर रिलेशनशिप मैनेजमेंट। हमारे जो सप्लायर्स है जिनके पास से हम रॉ मटेरियल ख़रीदते हैं एंड उसके बाद हम गुड्स बनाते हैं, तो उनके साथ हमारा कैसा रिलेशन मेंटेन करना है, मतलब कितने टाइम पे हम उनको पेमेंट करते रहेंगे, कौन सी क्वालिटी का हम गुड्स लेते रहेंगे, वो सारी चीज़ें आती है सप्लायर रिलेशनशिप मैनेजमेंट एसआरएम में एंड सो ऑन। ऐसी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आती है इन मैन्युफैक्चरिंग। नेक्स्ट है आपका मार्केटिंग। अब ये मार्केटिंग पार्ट में क्या आता है? मार्केटिंग में बहुत सारी चीज़ें आएगी, जैसे कि हम देखेंगे कस्टमर को कैसी क्वालिटी का गुड्स चाहिए, कैसी प्राइस पे चाहिए, ठीक है, वो सारी चीज़ें हम सर्च करेंगे, रिसर्च करेंगे और उस अकॉर्डिंगली हम गुड्स बनाएंगे। दूसरा हम क्या करेंगे, उस गुड्स को जो हमने गुड्स या सर्विसेज बनाया है उसे हम क्या करने वाले हैं, उसकी इंफॉर्मेशन कस्टमर तक पहुंचाएंगे, एडवर्टीज़मेंट करेंगे, प्रमोशन करेंगे, ये सारी ही चीज़ें हम करेंगे। तो वो सारा पार्ट कवर होता है in marketing. Marketing which includes pricing. Pricing भी इसमें डिसाइड किया जाएगा, जैसे कि मैंने बोला हम देखेंगे कस्टमर को कौन सी क्वालिटी का गुड्स कौन से प्राइस पे चाहिए, कॉम्पिटिटर का प्राइस क्या है, हमारा कॉस्ट क्या है, वो सारी ही चीज़ें देख के हम हमारे प्रोडक्ट की प्राइस डिसाइड करेंगे।
उसके बाद आता है प्रमोशन, डिस्ट्रीब्यूशन, अलग अलग एरिया में किस तरीके से हम हमारे प्रोडक्ट का डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। उसके बाद आता है product life cycle management. Product life cycle management मतलब कभी प्रोडक्ट के केस में कैसा होता है, जब प्रोडक्ट नया इंट्रोड्यूस होता है तो वो थोड़ा सेल्स उसका उस टाइम पे कम रहता है, फिर धीरे धीरे वो ग्रो करता है, फिर एक लेवल पे आके वो स्टेबल हो जाता है प्रोडक्ट का सेल्स, एंड कभी कभी डिक्लाइन भी होने लगता है। तो ये प्रोडक्ट लाइफ साइकिल रहता है। तो ये प्रोडक्ट लाइफ साइकिल मैनेजमेंट आएगा मार्केटिंग में। CRM, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट, हमारे जो कस्टमर हैं उनका हम सारे ही इंफॉर्मेशन रखेंगे एंड उन्हें हम क्या करेंगे, आ, कुछ बेनिफिट्स देते रहेंगे at the time of selling goods, कुछ फ्री गिफ्ट देंगे, ऑफर्स देंगे, ठीक है, क्रेडिट पीरियड उनको देंगे। तो कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट हम देखेंगे, मार्केटिंग रिसर्च करेंगे एंड सो ऑन, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें आएगी मार्केटिंग में। उसके बाद आता है ऑर्डर प्रोसेसिंग। नाउ अब ये ऑर्डर प्रोसेसिंग क्या होता है, देखिए, order to cash, order entry, credit checking, pricing available to promise, inventory, shipping, sales analysis, reporting, sales commissioning, ठीक है, ये सारी ही चीज़ें ऑर्डर में आती है। मान लो हम रॉ मटेरियल ऑर्डर कर रहे हैं या हमारे पास ऑर्डर्स आए हैं कस्टमर्स के ख़रीदने के लिए, मतलब हम सेल्स करने वाले हैं, तो वो ऑर्डर प्रोसेसिंग हम देखेंगे, ठीक है। ऑर्डर टू कैश, कितने सीओडी में आ, सेल होने वाला है, ऑर्डर का एंट्री बराबर हो रहा है या नहीं, क्रेडिट चेकिंग, क्रेडिट पीरियड कितना है, प्राइसिंग देखेंगे, ठीक है, अवेलेबल टू प्रॉमिस, कितने कस्टमर्स जो बराबर से पैसे दे पाएंगे, ठीक है, कोई ऐसा ना होना नहीं चाहिए जो हमारा लॉस करवा दे। इन्वेंट्री स्टॉक देखेंगे, शिपिंग देखेंगे, सेल्स एनालिसिस करेंगे, रिपोर्टिंग, सेल्स कमीशनिंग, ठीक है, सेल्स हमारे जो एजेंट्स रहते हैं, सेल्स पर्सन, उनके कमीशन के बारे में हम देखेंगे। तो ये सारी ही चीज़ें आती है इन ऑर्डर प्रोसेसिंग, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं supply chain management. Now what is supply chain? Goods एक बार प्रोड्यूस हो गया, हमने प्रोडक्शन कर दिया, उसके बाद सप्लाई चेन क्रिएट होता है। जैसे कि हमने उसे वेयर हाउस में भेज दिया, ठीक है, वहाँ से वो और आगे जाएगा, मान लो होलसेलर ने ले लिया, उसके बाद रिटेलर ने लिया, तो ऐसे पूरा सप्लाई चेन क्रिएट होता है। तो supply chain management, supply chain planning, supplier scheduling, order to cash, purchasing, inventory, claim processing and warehousing, ये सारी ही चीज़ें आती है सप्लाई चेन मैनेजमेंट में। Now next is project management. Project management में आता है project planning, resource planning, project costing, Work breakdown structure, billing, time and expenses, performance units, activity management. अभी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मतलब मान लो हम ऐसा कुछ प्रोजेक्ट सोच रहे हैं कि कोई ऐसा एरिया है जहाँ पे हमें लग रहा है कि यहाँ पे हमारा गुड्स एंड सर्विसेज अच्छे से सेल होने वाला है, तो वहाँ पे हम आ, हमारा आउटलेट ओपन करके ट्राई करना चाहते हैं, तो वो एक क्या हो जाएगा, एक प्रोजेक्ट हो जाएगा, तो उसे हम मैनेज करेंगे। तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, तो प्रोजेक्ट का प्लानिंग करना, उसके वहाँ पे रिसोर्सेज का प्लानिंग करना, प्रोजेक्ट कॉस्टिंग करना, वर्क ब्रेकडाउन स्ट्रक्चर, बिलिंग करना, वहाँ पे टाइम एंड एक्सपेंसेस वहाँ पे कितना लग रहा है, परफॉर्मेंस यूनिट्स, एक्टिविटी मैनेजमेंट, वहाँ की एक्टिविटीज़ को मैनेज करना। तो ये सारी ही चीज़ें हम कर सकते हैं ईआरपी यूज़ करके, क्योंकि ईआरपी में हमें सारा ही इंफॉर्मेशन एक ही जगह से कॉमन डेटाबेस से मिल जाता है। ठीक है, अगर ब्रांच का इंफॉर्मेशन देखना हो हेड ऑफिस के मैनेजर को, तो वो देख सकता है कि वहाँ पे क्या स्टेटस है। ठीक है, चलिए, तो ये हमने देख लिया फंक्शनल एरिया, कौन कौन से फंक्शनल एरियाज कवर हो रहे हैं यहाँ पे। अब आ रहा है next is advantages of ERP system. अब ये ईआरपी सिस्टम के फ़ायदे क्या क्या है, तो उसमें सबसे फर्स्ट है कॉम्पिटिटिव एडवांटेज। अब ये कॉम्पिटिटिव एडवांटेज का मतलब क्या होता है कि मार्केट में हमारे जैसे बहुत ही और भी बिजनेस करने वाले होते हैं, हमारे कॉम्पिटिटर होते हैं, तो उन कॉम्पिटिटर के कंपैरिजन में हम अच्छे से अच्छा प्रोडक्ट या सर्विस दे पाए, कस्टमर को अच्छी प्राइस पे दे पाए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर हमारे पास ही आए। तो ये कॉम्पिटिटर एडवांटेज हम ले सकते हैं यूज़ करके ईआरपी को, क्योंकि हमें वहाँ पे इंफॉर्मेशन सारा ही ऑन रियल टाइम बेसिस मिल जाता है, तो हम क्विकली डिसीजन ले सकते हैं एंड मार्केट में हम आगे आ सकते हैं हमारे कॉम्पिटिटर के कंपैरिजन में। तो देखिए क्या बताया उन लोगों ने, competitive advantage, organizations that use ERP gain competitive advantage in the market. For instance, the industry best practices are incorporated in most ERP systems. This means that the ERP software reflects the vendor or ERP supplier's interpretation of most effective way to perform each business process. देखिए यहाँ पे उन लोगों ने क्या बताया है, जब भी ERP डेवलप होता है, मतलब जो ऑर्गेनाइजेशन ERP सॉफ्टवेयर बनाने वाला है वो क्या करता है, सबसे पहले तो बिज़नेस की प्रोसेस को अच्छे से समझ लेता है। मान लो हमारा बिजनेस है, तो हमारे बिजनेस की, मान लो हमारा कपड़े बनाने का बिजनेस है, ठीक है, या फिर ज्वेलरी बनाने का है, तो क्या होता है, वो सामने वाला पर्सन है जो सॉफ्टवेयर बनाने वाला है, वो क्या करेगा, हमारे बिजनेस की प्रोसेस को अच्छे से समझ लेगा, अच्छे से अंडरस्टैंड कर लेगा एंड उसके बाद वो ईआरपी सॉफ्टवेयर को डेवलप करेगा उस अकॉर्डिंगली। तो वो क्या करने वाला है, अच्छे से अच्छे एकदम बराबर से अंडरस्टैंड करके वो बनाएगा उस एप्लीकेशन को, उस सॉफ्टवेयर को। इसलिए उन लोगों ने बताया this means that the ERP software reflects. ERP software क्या बताता है, द वेंडर और ईआरपी सप्लायर्स इंटरप्रिटेशन, मतलब ईआरपी वेंडर ने कितना अच्छे से समझा है हमारे प्रोसेस को, वो उस वो रिफ्लेक्ट होगा जब सॉफ्टवेयर बन जाएगा तब, ठीक है। Interpretation of the most effective way to perform each business process. उस पर्सन ने कितना अच्छे से हमारे प्रोसेस को समझा है एंड उसके बाद उस सॉफ्टवेयर को बनाया है, वो उस सॉफ्टवेयर को यूज़ करते टाइम हमें पता चल जाता है। Companies that implement industry best practices reduced time consuming project task such as documentation, testing and training. In addition, best practices reduced risk factor considerably when compared to other software implementation. अब जो भी वेंडर ईआरपी बना रहा है उसने अगर बहुत अच्छे से बेस्ट प्रैक्टिस यूज़ करके, बेस्ट स्टैंडर्ड यूज़ करके वो सॉफ्टवेयर अगर बनाया हुआ है तो क्या हो जाता है, हमारा डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस बहुत कम हो जाता है, हमारी काफ़ी सारी मेहनत कम हो जाती है, क्योंकि वो वेंडर क्या करता है, वो सॉफ्टवेयर बना के हमारा काम बहुत ही इजी कर देता है एंड रिस्क फैक्टर भी हमारे लिए काफ़ी कम हो जाता है वहाँ पे। तो ये सबसे फर्स्ट एडवांटेज था आपका कॉम्पिटिटिव एडवांटेज जो हम ले सकते हैं ईआरपी को यूज़ करके। अब आते हैं हम सेकंड एडवांटेजेस की तरफ, वो है हमारा कॉर्पोरेट इमेज। अब जो भी बिजनेस ईआरपी यूज़ कर रहा है, क्या होता है, उसकी कॉरपोरेट इमेज बहुत अच्छी हो जाती है। क्यों अच्छी होती है? क्योंकि वो क्या कर रहा है, ईआरपी जब वो यूज़ करता है तो डेटा को वो इफ़ेक्टिवली स्टोर करता है, उसी डेटा को वो परफेक्टली अच्छे से यूज़ करके डिसीजन मेकिंग कर रहा है। उसकी वजह से क्या होता है, वो सारे ही डिसीजंस इफेक्टिवली लिए जाते हैं एंड बिजनेस कन्वर्ट होता है इफेक्टिव सक्सेसफुल बिजनेस में, ठीक है, प्रॉफिट मेकिंग वो हो जाता है। इसके लिए कॉरपोरेट इमेज फिर उसकी बढ़ जाती है, मार्केट में गुडविल बढ़ जाती है। तो देखिए, ERP enhances image of the organisation.
ERP helps to improve quality and efficiency of a business. Therefore, the organization using ERP improves image in the minds of customers, shareholders and suppliers. अगर कोई बिजनेस क्या कर रहा है, ERP software use कर रहा है, तो उसके जो सारे ही स्टेक होल्डर्स हैं, जो लोग बिजनेस में इंटरेस्टेड है, उनके माइंड में बिजनेस की इमेज बहुत अच्छी हो जाती है। Now third advantage is decision making. अब ERP का सबसे मेन फ़ायदा क्या है, ये डिसीजन मेकिंग में हेल्प करता है। जैसे कि हमने देखा कि सारी ही इंफॉर्मेशन हमें एक ही जगह पे मिल जाएगी एंड ऑन रियल टाइम मिल जाती है, मतलब हमें वेट नहीं करना पड़ता है कि चलो मंथली रिपोर्ट आएगा उसके बेस पे हम डिसाइड करेंगे। वेट करने की ज़रूरत नहीं है, आपको अभी के अभी जो स्टेटस है वो देखने मिल जाएगा बिजनेस का, तो आप डिसीजन मेकिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं। Now ERP provides support to top level management to take vital decisions. The ERP system provides vital information that can be used in decision making. The timely and cost effective decision help to improve the performance of the organization. अगर हमने डिसीजन अच्छे से लिया है तो क्या हो जाता है, हमारा परफॉर्मेंस ऑर्गेनाइजेशन का ओवरऑल परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा, बहुत ही इम्प्रूव तरीके से हो सकता है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा थर्ड एडवांटेज डिसीजन मेकिंग। आगे बढ़ते हैं efficiency. Fourth advantage is efficiency. अब ऑफ कोर्स एफिशिएंसी हमारे ऑर्गेनाइजेशन की उन उसके एम्प्लॉयज़ की बढ़ने वाली है। क्यों, क्या हो जाएगा, यहाँ पे इंफॉर्मेशन हमने एक ही डेटाबेस में स्टोर कर दिया है, एक ही सॉफ्टवेयर से हमें सारे ही एम्प्लॉय को, अलग अलग डिपार्टमेंट के एम्प्लॉय को, मैनेजर को इन्फॉर्मेशन मिल रहा है। तो क्या हो हो जाता है, इजीली इन्फॉर्मेशन मिलता है, करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिलता है। ठीक है, ऑन रियल टाइम तभी के तभी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। तो वो जो खुद काम करते हैं वो भी एफिशिएंटली कर पाएंगे बेस्ड ऑन दैट डेटा. तो ERP greatly improves the quality and efficiency of the business. ERP leads to better output that benefits the company in terms of better quality products and services to the customer. ठीक है, तो ये हो गया हमारा एफिशिएंसी के बारे में। Now next is expansion of business. Business का जो एक्सपांशन होता है, मान लो हम एक जगह पे बिजनेस कर रहे हैं, हम और भी ब्रांचेस ओपन करना चाहते हैं, ठीक है, एक्सपांड करना चाहते हैं, बिजनेस को और बढ़ाना चाहते हैं, तो उसमें भी ERP काफ़ी यूज़फुल हो जाता है। क्योंकि अगर हमने अलग अलग ब्रांचेस भी ओपन की हुई है तो वहाँ की भी इंफॉर्मेशन उस ERP से हम ट्रैक कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो ERP हमें बहुत हेल्प करता है उसमें।
Now ERP enables business firm to expand the business. ERP enables a business firm to improve its goodwill in the market and therefore business firm using ERP would be in a position to expand business operations. देखिए यहाँ पे क्या बताया उन लोगों ने कि ERP use करने से हमारा गुडविल भी बढ़ता है, हमने आगे देखा कॉर्पोरेट इमेज भी हमारा बढ़ता है, तो उसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर भी आते हैं हमारे पास एंड हम बिजनेस एक्सपांड भी कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आ रहा है economies of scale. Now what is economies of scale? मतलब कुछ गुड्स हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, उसके सामने हमें कुछ कॉस्ट देना पड़ता है, मान लो रेंट देना पड़ता है, इलेक्ट्रिसिटी देना पड़ता है। अब उसी कॉस्ट में हम अगर ज़्यादा यूनिट्स प्रोड्यूस कर पाते हैं तो उसे हम क्या बोलेंगे, इकोनॉमीज़ ऑफ स्केल मिल रहा है हमें। तो अब ये इकोनॉमीज़ ऑफ स्केल कब मिलेगा? जब हमारी डिमांड बढ़ेगी तभी। और डिमांड कब बढ़ने वाली है? अगर हमने ईआरपी सॉफ्टवेयर यूज़ करना चालू किया है तो हमने देखा था कि मार्केट में हमारी इमेज बढ़ती है, गुडविल बढ़ती है। उस गुडविल बढ़ने के कारण क्या होता है, कस्टमर्स हमारे बढ़ते हैं, डिमांड बढ़ती है और वो डिमांड बढ़ने के कारण हमें इकोनॉमीज़ ऑफ स्केल का बेनिफिट मिलता है। ठीक है, मान लो आप जितना रेंट पे कर रहे हो थर्टी थाउजेंड, उसके सामने जो आप यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहे हो, अब डिमांड आपके प्रोडक्ट की बढ़ रही है तो उसी रेंट में आप ज़्यादा यूनिट्स प्रोड्यूस करने वाले हो, तो क्या हुआ, वहाँ पे आपको इकोनॉमीज ऑफ स्केल मिल गया। Now due to ERP, a business firm would be in a position to improve its quality and efficiency. Therefore, there would be increase in demand for the product. Increase in demand will lead to large scale production and distribution, and as such business firm would be in a position to achieve economies of large scale production and distribution. जब भी इकोनॉमिक इकोनॉमीज ऑफ स्केल वाला पॉइंट आता है तो आपको ये चीज़ याद रखनी है, इकोनॉमीज ऑफ स्केल का बेनिफिट कब मिलता है, जब आपकी डिमांड बढ़ती है तब। डिमांड बढ़ती है तो इसलिए आप प्रोडक्शन ज़्यादा करते हैं एंड आप उसके अगेंस्ट जो कॉस्ट पे कर रहे हैं वहाँ पे आपको फ़ायदा मिल जाता है। ठीक है, तो ये हो गया sixth advantage economies of scale. अब आगे बढ़ते हैं फ्लेक्सिबिलिटी। देखिए what is flexibility. Flexibility मतलब कुछ चेंज करना, ठीक है, फिक्स नहीं होना, रिजिड नहीं होना। तो ERP creates more agile company that can better adapt to situation and changes. मतलब बाहर के एनवायरनमेंट में जो भी चेंजेस आते हैं, ठीक है, मार्केट में कोई चेंज आया या फिर कॉम्पिटिटर की कुछ पॉलिसी में चेंज हुआ या गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसी में चेंज हुआ, तो ये सारी चीज़ें जो चेंज होती है तो उसके साथ ही साथ हम भी हमें भी चेंज होना पड़ता है, ठीक है, फ्लेक्सिबल होना पड़ता है। तो ईआरपी हमें उस चीज़ में हेल्प करता है।
ERP makes the company more flexible and less rigid in structure. It allows the different functional areas to become more cohesive, which in turn satisfies the internal and external customers. तो ERP हमें हेल्प हेल्प करता है कि जो भी इन्वायरमेंट में चेंजेस आया है उसके अकॉर्डिंगली हम भी खुद को चेंज कर सके। उसके बाद है लास्ट आपका अदर एडवांटेजेस। अब ये तो जो मेन मेन एडवांटेजेस थे हमने पढ़ लिए, अब उसके बाद अदर एडवांटेजेस कौन कौन से हैं, तो सबसे उसमें फर्स्ट बताया है complete visibility into all important processes across various department of organization, specially for senior management personnel. अब जब टॉप मैनेजमेंट रहता है, मान लो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, ट्रस्टीज है, पार्टनर्स है या ओनर है, वो क्या चाहेगा कि उसे जितनी भी ब्रांच हो उसके बिजनेस की आ, या फिर जितने भी लेवल्स है, मिडिल लेवल, लोअर लेवल, जितने भी डिपार्टमेंट्स है, उसको सारी ही इंफॉर्मेशन देखनी होती है डिसीजन मेकिंग के लिए। तो ईआरपी उस चीज़ में हेल्प करता है, कंप्लीट विजिबिलिटी लाता है, सारी ही इंफॉर्मेशन वहाँ से मिल जाती है। Next is automatic and coherent workflow from one department function to another to ensure smooth transition completion of process. मतलब automatic and coherent continuous workflow. अब एक प्रोसेस मान लो परचेज डिपार्टमेंट है, ठीक है, उसने इंफॉर्मेशन डाल दी कितना परचेस हुआ है, तो उसे देख के प्रोडक्शन डिपार्टमेंट अंदाज़ा लगा सकता है कि कितना रॉ मटेरियल अवेलेबल है, उसके बेस पे हमें कितना प्रोड्यूस करना है। तो क्या हुआ, एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में इंफॉर्मेशन अच्छे से फ्लो हुई, तो उस चीज़ में हेल्प करता है ERP. Next is a unified and single reporting system to analyze the statistics, numbers, status etcetera in real time across all functions और डिपार्टमेंट। ठीक है, क्या है ये unified and single reporting system? एक ही सिस्टम है जहाँ से आपको सारे ही रिपोर्ट्स मिल जाते हैं एंड वो क्या होते हैं फिर एक्यूरेट uh, आपको मिल जाएंगे, सारे लोग सेम डेटा सेम नंबर्स देख पाएंगे, तो ये एक बेनिफिट हो जाता है उसका। Now next is, since same software is used across all department, this can avoid individual department having to buy and maintain their own software system. देखिए सारे ही डिपार्टमेंट क्या कर रहे हैं, उनको सबको वहीं से इंफॉर्मेशन मिल रहा है, तो खुद को इंडिविजुअली पर्सनली कोई सॉफ्टवेयर खरीदने की ज़रूरत नहीं है, सब लोग एक ही यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद है ERP systems make it easier for order tracking, Inventory tracking, revenue tracking, sales forecasting and related activities, इन चीज़ों में भी हेल्प करेगा ईआरपी। हमारे ऑर्डर्स को हम ट्रैक कर सकते हैं, कस्टमर्स के जो ऑर्डर आए हैं उनका स्टेटस क्या है। नेक्स्ट इज इन्वेंट्री को ट्रैक कर सकते हैं, रेवेन्यू देख सकते हैं, सेल्स फोरकास्टिंग, फ्यूचर के बारे में हमें कुछ सेल्स प्रिडिक्ट करना है कि इतना सेल्स हमारा पास्ट में रहा है तो फ्यूचर में कितना हो सकता है, तो उसे फोरकास्ट करना एंड उसके रिलेटेड एक्टिविटीज़। तो ये हो जाएगा उसका लास्ट बेनिफिट। तो ये सारे ही हमने देख लिए कि एडवांटेजेस क्या है ऑफ ईआरपी सिस्टम। अब आगे बढ़ते हैं डिसएडवांटेजेस की तरफ कि डिसएडवांटेजेस क्या क्या है। ऑफ कोर्स बहुत सारे फ़ायदे हैं इसके, लेकिन कुछ नुकसान भी होंगे, डिसएडवांटेज भी होंगे। तो वो क्या है? सबसे first is problems involved in customization of ERP. Customization, अब ये कस्टमाइजेशन क्या होता है? वेंडर ने तो ईआरपी सॉफ्टवेयर बना के हमें दे दिया, ठीक है, हमारा प्रोसेस उसने एनालाइज किया कि भाई हमारा बिजनेस किस तरीके से चल रहा है, क्या क्या प्रोसेसेस है, उसके बेस में, उस बेस से उसने ईआरपी सॉफ्टवेयर डेवलप करके तो हमें दे दिया। अब हम क्या चाहेंगे कि भाई जो आपने डेवलप करके दिया है उसमें कुछ हमें चेंजेस करके दो। उसका मतलब क्या होता है, हम उसको कस्टमाइज़ करवा रहे हैं। मान लो हमने कुछ रेडी कपड़े लिए हैं तो वो क्या करते हैं, हम उसमें कुछ चेंजेस करवाते हैं अगर करने हो तो, ठीक है। थोड़ा अगर बहुत बड़े लग रहे हैं तो थोड़ा हम उसे एडजस्ट करते हैं, सिलाई मरवाते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाता है, उसे हमने थोड़ा कस्टमाइज़ कर दिया। वैसे ही हम क्या करते हैं, सॉफ्टवेयर को भी कस्टमाइज़ करवा लेते हैं एज़ पर आर रिक्वायरमेंट, हमारे जो रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से। तो अगर उस कस्टमाइजेशन की वजह से क्या होता है, जो उसका जो मेन यूज़ है ईआरपी सॉफ्टवेयर का, तो वो थोड़ा कम हो जाता है। तो देखिए, problems involved in customization of ERP. Customization of ERP is problematic. There are certain drawbacks of customization of ERP such as requires more time and resources to implement and maintain ERP. Over reliance on customization undermines the principle of ERP as standard software problem. ठीक है, आप कस्टमाइजेशन में क्या हो जाता है, कभी-कभी हम कुछ ज़्यादा ही कस्टमाइजेशन करवा देते हैं सॉफ्टवेयर को, उसकी वजह से उसका जो मेन यूज़ है वो ही चला जाता है। Creates communication problem with suppliers and customers who use uncustomized ERP. कभी-कभी क्या होता है, हमारे जो सप्लायर है और या कस्टमर है, उन्होंने कस्टमाइज़ नहीं किया है ईआरपी को, हमने किया है, तो वो प्रॉब्लम करता है हमारे कम्युनिकेशन में। तो ये एक हो गया सबसे first disadvantage, problems involved in customization. Now next is high cost.
अब क्या है हाई कॉस्ट, मतलब यहाँ पे उन लोगों ने बताया है, देखिए, the organization using ERP has to bear high cost as compared to less integrated or less comprehensive solutions. In case of customized ERP, the cost is still higher. देखिए क्या होता है, ERP में कॉस्ट थोड़ा बढ़ जाता है और उसमें भी अगर आप कस्टमाइज़ करवाना चाहो तो वहाँ पे तो कॉस्ट थोड़ा और ज़्यादा बढ़ जाता है। उसके बाद थर्ड आता है एक्सटेंसिव ट्रेनिंग। अब ये ERP जो बन गया है उसे हमने हमारे ऑर्गेनाइजेशन में इंस्टॉल कर दिया। अब सीधा ऐसे नहीं होगा कि आ, हमारे एम्प्लॉयज़ उसे यूज़ करना चालू कर देंगे। क्या होगा, हमारे जो भी एम्प्लॉयज़ है अलग अलग डिपार्टमेंट में अलग अलग लेवल पे, उन्हें पहले ट्रेनिंग हमें देनी पड़ेगी कि उस ERP को यूज़ कैसे करना है। अब उस ट्रेनिंग को देने के लिए कुछ एक्सपेंसेस भी हो सकते हैं, प्लस उन एम्प्लॉय का टाइम भी जाता है, ठीक है, उन्हें उनका टाइम देना पड़ेगा, मीटिंग्स करनी पड़ेगी, ठीक है, वो सारी ही चीज़ें होंगी। तो ये एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है extensive training. To implement and maintain ERP, there is a need to provide extensive training to employees. Extensive training to employees diverts resources from daily operations. अब एम्प्लॉय जो हमारा काम कर रहा है, जितने आवर्स भी हमारे बिजनेस में वो काम करने वाला है, तो जब भी उसे ट्रेनिंग लेनी होगी क्या होता है, उसका जो रूटीन काम है वो छोड़ के उसे जाना पड़ता है उस ट्रेनिंग को लेने के लिए। तो वो जो काम था वो वहाँ पे डिस्टर्ब हो जाता है। तो ये एक डिसएडवांटेज है ERP का। उसके बाद है प्रॉब्लम ऑफ री इंजीनियरिंग। अब ये री इंजीनियरिंग क्या होता है? री इंजीनियरिंग करना मतलब हमारे बिजनेस के प्रोसेसेस को एकदम से नए से शुरुआत करना, ठीक है, उसे हम बोलेंगे री इंजीनियरिंग। तो ये एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है बिजनेस के लिए एंड ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी। एम्प्लॉयज़ को भी प्रॉब्लम होती है उसे बिजनेस प्रोसेसेस को चेंज करने में। तो there is a need to re engineer business processes to fit the ERP system. This may damage the competitiveness and or divert focus from other critical activities at least in short run. तो ये एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है ERP implementation करते टाइम। उसके बाद आता है problem of sharing inter departmental information. देखिए अब ये इंटर डिपार्टमेंटल इंफॉर्मेशन क्या होता है, सारे ही डिपार्टमेंट एक दूसरे में कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन शेयर करते रहते हैं जो रिक्वायर्ड होता है, ठीक है। अब मान लो सेल्स वाले पर्सन को एडवर मार्केटिंग वाले बंदे को एडवर्टीजमेंट करना है, तो वो क्या करेगा, उसका बजट बताएगा फाइनेंस डिपार्टमेंट को कि मेरा इतना खर्चा होने वाला है। उसके बाद फाइनेंस डिपार्टमेंट क्या करेगा, उसे अप्रूव करेगा। तो क्या होता है वहाँ पे इंफॉर्मेशन शेयरिंग हो रही है, ठीक है। तो अब इस ईआरपी सिस्टम की वजह से क्या होता है, डिपार्टमेंट को सारी ही इंफॉर्मेशन दे देती है, दे देनी पड़ती है, डिस्क्लोज कर देनी पड़ती है। तो वो एक प्रॉब्लम क्रिएट करता है क्योंकि सारे डिपार्टमेंट नहीं चाहते पूरी पूरी इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करना। तो देखिए, problem of sharing inter departmental information for ERP implementation, there is a need to share sensitive interdepartmental information. There may be a resistance to share the sensitive information depart, in, uh, departmental information. This may create unnecessary tensions for the top management. ठीक है, क्या हो जाता है यहाँ पे, डिपार्टमेंट्स अलग-अलग चाहते नहीं है सारी इंफॉर्मेशन शेयर करना है, सेंसिटिव कुछ इंफॉर्मेशन ऐसी होती है वो जो नहीं बताना चाहते, लेकिन यहाँ पे at the time of implementation of ERP उन्हें वो डिस्क्लोज करना पड़ता है। जो इसकी वजह से क्या होता है, एम्प्लॉयज़ हो या मैनेजर हो, रेजिस्ट करते हैं ईआरपी लाने से। उसके बाद आते हैं आपके अदर डिसएडवांटेजेस। उसमें है ERP deployments take one to three years to get completed and fully functional. अब ये ईआरपी सॉफ्टवेयर जो बनता है, बनने के बाद जो हमारे बिजनेस में इंस्टॉल होता है एंड इम्प्लीमेंट होता है, वो ऐसा नहीं है कि वन मंथ में हो गया या सिक्स मंथ में हो गया, काफ़ी लंबा टाइम जाता है। देखिए अप्रॉक्स वन टू थ्री इयर्स लगते हैं उसको फुल्ली हमारे बिजनेस में इंस्टॉल होना, एम्प्लॉयज़ को ट्रेनिंग देना एंड ईआरपी सॉफ्टवेयर एकदम से सेटल हो जाना हमारे बिजनेस में, इतना ज़्यादा टाइम उसको लग जाता है। उसके बाद है there may be additional indirect cost like new IT infrastructure, upgrading the WAN link etcetera. ये सारे खर्चे भी जो है वो इनडायरेक्ट बोले हैं उन लोगों ने, वो भी लग जाते हैं। Migration of existing data to new ERP system is always difficult to achieve as with integrating other standalone software system. जब भी ईआरपी सॉफ्टवेयर हमारे बिजनेस में आने वाला है तो क्या होता है, हमारे जो डेटा है उसे हमें माइग्रेट मतलब मूव करना पड़ता है, शिफ्ट करना पड़ता है ईआरपी में, जो एक बहुत ही time consuming and complicated process हो जाता है आईटी डिपार्टमेंट के लिए। उसके बाद नेक्स्ट है, once an ERP system is implemented it becomes single vendor Single vendor lock in for further upgrades, customization etcetera. अब एक बार जो हमारा, हमने किसी वेंडर को दे दिया कि भाई ये हमारे लिए सॉफ्टवेयर बनाएगा, तो क्या हो जाता है, हमें फिर उसी वेंडर के पास ही जाना पड़ता है कस्टमाइजेशन और बाकी सारे काम के लिए। अब ऐसा नहीं हो सकता कि हमें नहीं सूट हुआ तो हम किसी और के पास जाएंगे, वो चीज़ फिर पॉसिबल ही नहीं है, तो उसी के पास हमें बार-बार जाना पड़ेगा। Now next is the cost saving payback may not be realized immediately after the ERP implementation and it is quite difficult to measure the same. हमने सोचा है कि ERP implement करके हमारा बहुत सारा कॉस्ट बेनिफिट होगा, लेकिन वो तुरंत नहीं होता है, उसमें भी काफ़ी सारे साल लग जाते हैं। तो फिर उसका जो एनालिसिस, एनालिसिस हम करते हैं, कैलकुलेशन करते हैं, वो करना बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका डिसएडवांटेजेस स्टूडेंट्स। अब आगे का हम देखेंगे इन नेक्स्ट लेक्चर। तो कोई क्वेश्चंस हो तो बता सकते हैं आप कमेंट सेक्शन में, एंड वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.